हेलो फ्रेंड्स कैसे वाप सबाई हूप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ तो यहाँ पर मैं बिस्तर ठीक करने वेड गई थी और सुभा की लगवाद सात बच चुकी हैं और हजबंस आप तो डूटी चले गए हैं और बच्चे अपना नाना धोना कर रहे हैं और होता ही है सुभा का काम तो रोज का यही है उठो विस्तर जाड़ो यह करो वो करो बहुत काम हो जाता है और मेरे तो थोड़ा हमना जिस दिन हजबंस की छुटी होती है उस दिन थोड़ा हैल्प भी कर लेते हैं वैसे तो कोई हैल्प नहीं करता है बच्चे को बोलन दिन का काम करने के साथ ब्लोगिंग भी देखना होता है यार थोड़ा सा अपना टाइम निकाल के ब्लोगिंग भी कर लेती हूँ क्योंकि मुझे पसंद है ब्लोगिंग करना तो क्या ही करू है न तो काम को भी manage करती हों घर को भी manage करना पड़ता है बच्चों को भी देखना होता है husband साब को भी time to time अब ड्यूटी से आना खाना खिलाना सारा काम देखना पड़ता है और यहां पर बच्चों का स्कूल का जहां पर वो study करते हैं वहाँ पे पुरा ये भुक भी उन्होंने फैला रखी है तो भुक पुरा ठीक करके फिर दूसरे रूम में आई तो दूसरे रूम में भी कंबल कुंबल ऐसे फैले हुए थे तो उनको साइजिंग से लगा रही थी मेरे तो सुबह का काम मतलब एक घंटा मैकसिमम विस्तर के उपर ही चला जाता है एक कंबल फोल्ड करो वो कंबल फोल्ड करो सारा मतलब सारा घर मेनेज करने में एक घंटा पूरा लग जाता है तो फ्रेंट्स होता ही यह है ना हाउस वाइप कोई भी ओ यार उसका कामी मतलब कमा टूड़ जाती है सच्ची में बता रही हूं सुबह का टाइम से और दस बज़े तक का टाइम बहुत टफ होता है हमारे लिए क्योंकि एक मिनट भी फुरसत नहीं मिलती है ना और जबके हम लोग सुबह चार बज़े उड़ते हैं इन्हें में लगा देती हैं और कितना क्या करों थो को यहां वानते हैं फिर जाएं ह। तो पेन लेते हैं सुबह के टाइम में थोड़ा गरम हो जाता तो में यहां पर अच्छा से उनको साइजिंग कर देती हूं और अच्छा भी लगता है साइजिंग किया हुआ सामान पूरा है और सारा दिन यही काम है यह कपड़ा निकालो फिर धुलाने के लिए रखो मेरा तो दिन वर ऐसे ही चला जाता है और हजबन साब तो मेरे ढ़ाई बज़े जैसा आते हैं घर उनके लिए खाना भी बनाना होत है और क्या बोलते हैं मैंने मंला वह पूरा घर का पूरा साइजिंग करके पिर यहां पर मैंने यार किचन में पहुची तो बरतन को भी पटाफर साइजिंग किया अगर बरतन भी ना किचन में ऐसे बरतन भी पहले होंगे तो अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी तो शेक्वची नहीं बॉड़ा घूर है में लगी जाता है और यहां पर मिनले जहाड़ू जुड़ Мारने बैड़ गइअ के शुबह करें जहा शबया जाता है को बहुत Jooot कपड़ा पेंना चाहती हो मिलती है पर जो हाथ में पैन लेती हूं यहां पर मैंने पानी रगा रहा था नहाने के लिए पानी गर्वांग शुका था तो मैं तो यहां रही हूं और कपड़े भी आज इतने जादा थे ना क्या ही बोलो सची में बहुत दुम्हें लगी थी दो गुंटा चला गया था फिर दो गुंटे बाद फिर अभी नहाने के लिए गई तो बातरों में भी इतना जाधा कपड़ा है और बहुत हो जाते है आज कल के कपड़े आना क्यो मेंने भी पता खौना बनाना था हुआने का सब्सटाल भी टाइम हो रहा है और यहां पर यहां हरी सब्ylene mkhne इस साइड में बॉयल सब्जी जादा खाते तो हरी सब्जी को बॉयल बनाई रही थी तब तक खाना पिना मेरा सारा हो गया था तो बच्छी को फटा फट देके उन लोगों ने खा लिया और दिन में थोड़ा आराम किया यह लगभग है यह जो मशीन निकाला है मैंने लगभ फट भी ठक भी जाता है दिनोहर का काम करते करते तो आस तो हज़र ने वह लगभग है तो यहां पर मैंने शिलाई करके मसीन समालने बैड़ गई थी और अभी शाम का टाइम हो रहा था सब बच्चे भी मतलब आ जाते हैं ना टूशन से आ गए थे वो लोग भी तो यहां पर में गुन-गुना पानी कर रही थी सबको हाना तो हमारा आदती है यह लगभग चार बजे साड़े-4 बजे के करीब हम लोग मलब यहां रात पड़ जाती है साड़े-4 बजे तो हम यहां पर गुन-गुना पानी पी रहे थे बड़ा बीटा तो अभी टूशन से आ था पानी पीने के बाद तुरंत मैंने चाय भी बना दी पांच बजे के करीब यह लगभग चाय बनी है मेरी और अब प्रियांशु भी घर आ गया था टूशन से तो सभी लोग हम यहां पे चाय पी रहे हैं और पूछा उन लोग को कौन सी चाय पी हो गुड़ वाली पी होगे न है ऐसे चीनी वाली बनाऊ तो सब ने बुला नहीं ममी शाम के टायमें चीनी वाली बनानी है और बड़ा-बेटा के काणों में ये लीड़ लगा हूए तो उसको मैं खीच अरी वह नीची कि मतलगा थोड़ा सा फिरी भी रख है न कान को तो यहां पर चाय पानी भी हो रहा तो भी पढ़ाने के लिए आ गई थी और थोड़ा इसको संस्क्रीट हिंदी पढ़ना पढ़ता है इंगलिस साइंस मैथ यह खुदी कर लेता है यहां पर मैंने इसकी स्टढी की करवाई और यह तो गुस्सा करता है लेकिन हिंदी और संस्क्रीट के लिए नहीं मना करता है क्योंकि उसकी समझ में थोड़ा कम आता है तो यहां पर मैं उसको पढ़ाने के लिए बैठी और मेरा भी दिन भर का रूटीन यही है रोज का रू और आप सभी को भी मलब जो भी हाई हाउस वाइफ होगा सब करूटीन यह होता होगा खाना पीना बनाके फिर बच्छी को पढ़ाना है और अभी अन्यों को पढ़ा के ना मैं किचन में जाओंगी फिर उदर खाना पीना सब बनाना है मेरे को हाँ थोड़ा सा हेल्प मिल जात इंवा इव कर दो फिए पान रही हो पाप पाना है